राजधानी दिल्ली में इन दिनों सियासी पारा सातवें आसमान पर चढ़ रहा है। आपको बता दें, जिस तरह से कल राजधानी दिल्ली के स्कूलों से एक तस्वीर वायरल हुई थी जिसमें साफ तौर पर देखा जा रहा था कि I love Manish Sisodia के पोस्टर व बैनर लगे हुए थे। कहीं कहीं बच्चों ने भी जबरन लेटर लिखवाने की बात कही। इसी संदर्भ में दिल्ली के शास्त्री पार्क इलाके के एक सामाजिक कार्यकर्ता दिवाकर पांडे जी ने थाना शास्त्री पार्क को एक शिकायत दी, जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने संज्ञान लेते हुए उसमें मुकदमा दर्ज किया। सामाजिक कार्यकर्ता दिवाकर पांडे जी हमारे साथ हैं। आखिर सबसे पहले इनको कैसे पता चला कि जो स्कूल है इनके घर के पास शास्त्री पार्क स्थित, कैसे इनको जानकारी मिली कि I love Manish Sisodia के यहाँ पोस्टर लग रहे हैं? आ, सीधा बात करेंगे। आ, सर, आ, सबसे पहला मेरा सवाल ये होगा क्योंकि सुबह सुबह ये पोस्टर लगने शुरू हो गए, तो पहली जो प्राथमिक जानकारी थी वो आपको किस तरह से मिली?
देखिए, एक एक साथी ने मुझे फ़ोन करके बताया कि इस इस तरह से स्कूल परिसर पे ये सारी चीज़ें हो रही हैं। तो मैंने उसको कहा ठीक है आप वहाँ रुकिए, मैं भी वहाँ पहुँचता हूँ। तो जब वो लोग वहाँ रुके हुए थे, उन्होंने देखा कि भाई स्कूल परिसर के ऊपर ही कुछ लोग फ्लैक्स बोर्ड लगा रहे हैं जिसमें I love Manish Sisodia लिखा हुआ था। धीरे धीरे लोगों ने उस पर ऐतराज़ किया। तो वहाँ जो स्कूल के एस एम सी कोऑर्डिनेटर हैं गजाला जी, उनसे भी कहा गया कि आप मैडम ये गलत कर रही हैं। तो उन्होंने विधायक अब्दुल रहमान जी का हवाला दिया कि भाई उनकी परमिशन से हो रहा है। तो हमारे एक साथी ने, आशीष ने फिर फ़ोन करके ये भी बल्कि उनसे विधायक जी को फ़ोन किया, जिसकी रिकॉर्डिंग भी है, कि भाई विधायक जी ये आपकी परमिशन से हो रहा है। तो उन्होंने उसमें भी अपनी स्वीकृति दी है कि हाँ मेरी परमिशन से हो रहा है, जबकि ये सब चीज़ें ठीक नहीं है। हमारा ऐसा मानना है कि स्कूल को, मंदिर को, मस्जिद को, अपने धार्मिक स्थलों को राजनीति से दूर रखना चाहिए। और एक आबकारी नीति के विरोध में, आबकारी नीति में अनियमितताओं के कारण हम आरोपी हैं Manish Sisodia जी, पूर्व शिक्षा मंत्री थे, पूर्व आबकारी मंत्री थे, उनके सी बी आई हिरासत में हैं वो, और ऐसा उनको करना नहीं चाहिए। तो हमारा यही निवेदन था। हमने स्कूल की प्रिंसिपल को भी इसके बारे में जानकारी दी कि मैडम इस तरह से स्कूल परिसर में, स्कूल में अंदर जाके उन लोगों ने गेट वगैरह खोल खुलवा के सारे डेस्क बाहर लिखाई है, बच्चों को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, और बोर्ड पर इन्होंने स्कूल के मेन गेट के ऊपर ही अपना फ्लैक्स बोर्ड लगा दिया, जो कि ठीक नहीं। तो उन्होंने अनभिज्ञता जाहिर की भाई मुझे जानकारी में नहीं है। हमने उनको बताया, उसके बाद फिर पुलिस को हमने सूचना दी है, पुलिस को लिखित शिकायत दी, जिसके बाद आज पुलिस ने उस पर संज्ञान लेते हुए एफ I R दर्ज करके दोषियों के विरुद्ध कार्रवाई का भरोसा दिलाया है।
दिवाकर जी, जिस तरह से शिक्षा के मंदिर को राजनीति के लिए प्रयोग किया गया, एज ए सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते आप किस तरह से देखते हैं? क्योंकि एक जो मंत्री है दिल्ली सरकार में, आबकारी नीति के तहत सी बी आई ने उन पर कार्रवाई की। अभी तक हालांकि जो जो उन पर आरोप लगे हैं वो सिद्ध नहीं हुए, कोर्ट में मामला विचाराधीन है, लेकिन बावजूद इनके जेल में अभी तक Manish Sisodia चल रहे हैं। तो एक सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते आप कैसे देखते हैं और क्या संदेश जो बच्चे हैं या उनको जो पेरेंट्स हैं उनको क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो आपके चैनल के माध्यम से सभी से ये अपील करता हूँ कि ठीक है, वो उनकी राजनीतिक अपनी चीज़ें हैं, उनको अपनी राजनीति करनी है तो स्कूल और धार्मिक स्थलों को छोड़ दें। और जहाँ तक राजनीतिक व्यक्तियों का मामला, वो अपना किसी भी तरह से राजनीति करें, उन पर राजनीतिक आरोप अगर लग रहे हैं तो वो अपना कोर्ट में जाके सिद्ध करेंगे। लेकिन फ़िलहाल वो आरोपी हैं और इस वो अब मंत्री भी नहीं है। तो जब मंत्री भी नहीं है और आरोपी हैं तो मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों से उनको बचना चाहिए था, इस पार्टी को भी बचना चाहिए। लेकिन अगर वो ऐसा करते तो पुलिस अपनी कार्रवाई करके उनको सूचीबद्ध करेगी।
मेरा अगला सवाल आपसे एक और है कि जिस तरह से एक ऑडियो भी वायरल हुआ, साफ तौर पर उस पर किसी महिला का नाम उसमें लिया गया उस ऑडियो में कि विधायक, जो क्षेत्रीय विधायक है सीलमपुर विधानसभा के, उनके कहने पर इस तरह के जो पोस्टर हैं वो लगे, लगातार वीडियो यहाँ से वायरल हो रही हैं। तो ऐसे में आपने एक शिकायत दी जिस पर दिल्ली पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया है। अब अगला कदम जो है आपका वो क्या रहेगा, क्योंकि इसमें आप जाहिर सी बात है उसमें आपने नाम भी इसमें दिए हैं, तो सबसे पहले तो हमारा चैनल ये जानना चाहेगा वो कौन लोग हैं, स्कूल प्रशासन में क्या इसकी मिलीभगत है या नहीं है। तो तमाम चीज़ें जांच का विषय है। आपकी जो जांच है, आपका जो कहना है, जो आपकी शिकायत है, उसके आधार पर क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं?
देखिए, हमने तो एक अपना सामाजिक दायित्व निभाते हुए स्कूल प्रशासन को भी अवगत करा दिया और स्कूल के वरिष्ठ अधिकारियों को भी ये जानकारी दे दी कि इस तरह की चीज़ें हो रही हैं जो कि गलत हैं। जहाँ तक बात उनके कार्यकर्ता की है, उन्होंने हमसे कहा कि भाई विधान विधायक जी ने हमें बोला है, इसकी परमिशन उन्होंने ली हुई है हमें लगाने के लिए, जबकि ऐसा गलत था। इस तरह की कोई परमिशन पुलिस प्रशासन देता नहीं, ना ही उनको ऐसा करना चाहिए था। हमारे साथी ने जब फ़ोन करके विधायक जी को पूछा तो उन्होंने अपनी स्वीकृति दी है, जो कि गलत है। वो पता नहीं किन कारणों से ऐसा उन्होंने कहा है कि परमिशन है, परमिशन इसकी थी नहीं। और फिर भी हमने पुलिस को अपना सामाजिक दायित्व निभाते हुए पुलिस को इसकी सूचना दे दी है। पुलिस ने आगे अपनी कार्रवाई के लिए हमें कहा है कि हम इस पर कार्रवाई करते हैं, जो भी उचित कार्रवाई होगी।
हाँ बिल्कुल, देखिए जिस तरह से शिक्षा के मंदिर को राजनीति के लिए इस्तेमाल किया गया, कहीं ना कहीं ये अपने आप में सवाल ज़रूर खड़े करता है, क्योंकि जो सामाजिक कार्यकर्ता दिवाकर पांडे जी, उनका भी साफ तौर पर कहना है कि मंदिर, मस्जिद या फिर स्कूल या कोई भी धार्मिक स्थल इस तरह से राजनीति के लिए इस्तेमाल न किए जाएँ। कैमरा पर्सन राहुल के साथ इसरार अहमद, दिल्ली तक।